तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं शेयर कर रही हूँ छोले मसाले की रेसिपी एक सीक्रेट मसाले के साथ। ये सीक्रेट मसाला छोले में डाल करके एक बार बना करके देखिए, एकदम ढाबा वाला जायका आएगा। पंजाबी ढाबा वाला छोला हम घर में बनाएंगे एक सीक्रेट मसाले के साथ। और दोस्तों उंगली न चाटने लगो तो कहना इस तरीके से बनाओगे तो। और वीडियो अच्छी लगती है तो एक लाइक तो बनता है गाइज। तो यहाँ पर देर किस बात की, शुरू करते हैं। मैंने लिया है 250 ग्राम छोले भिगाए हुए। रात भर से मैंने इस छोले को भिगा करके रखा है। 6 से 7 घंटे कम से कम भिगाइए, फिर छोले अच्छे से फूल जाएंगे और अच्छे से गलेंगे और बहुत ही टेस्टी बनेंगे। तो छोले को मैंने साइड कर दिया है और यहाँ पर एक कॉटन का कपड़ा लिया, उसमें 1 चम्मच चाय पत्ती डाली छोटी वाली से, 4 लौंग और 2 छोटी वाली इलायची मुंह खोल करके डालिए और 1 दालचीनी का टुकड़ा और एक लिया है मैंने यहाँ पर काली वाली इलायची, इसका भी मुंह खोल दिया है। अब एक गठरी बना लेंगे, अच्छे से बांध दीजिए ताकि इसमें से चाय की पत्ती ना निकल पाए। चाय की पत्ती से छोले का टेस्ट खराब नहीं होगा। कई दोस्त हमारे पूछते हैं चाय पत्ती डालने से छोले का टेस्ट खराब हो जाता है, तो टेस्ट नहीं बिगड़ेगा बल्कि अच्छा कलर आएगा छोले के अंदर, इसलिए हम डालते हैं। यहाँ पर छोले को मैंने प्रेशर कुकर में डाल लिया है। इसमें डाल देंगे पानी और छोले से थोड़े से ऊपर, मतलब आधा इंच ऊपर पानी डालिए। इसमें गरम मसाला की पोटली, आधी चम्मच नमक और 1/4 चम्मच हल्दी पाउडर डाल देंगे। ढक्कन लगा देंगे और इसे पकने के लिए गैस पर चढ़ा देंगे। पहली सीटी तेज गैस पर आने दीजिए, उसके बाद 30 से 35 मिनट लगभग धीमे फ्लेम पर इन्हें गलने दीजिए। अब यहाँ पर ढक्कन को मैं खोल करके दिखा रही हूँ और भाप अपने आप ही निकलने देना, तुरंत भाप को नहीं निकालना है। तो यहाँ पर देख सकते हैं दबा करके आप इस तरीके से एकदम परफेक्ट छोले गल चुके हैं। हार्ड होगा तो उतना बढ़िया टेस्ट, उतना बढ़िया जायका नहीं आ पाएगा। तो इस तरीके से हमें पकाना है, छिलका अलग और अंदर का दाल जो है सॉफ्ट हो चुका है। अब जो हमने मसाले की गठरी डाली है चाय पत्ती की, उन्हें इस तरीके से करची में निकाल करके दबा देंगे ताकि जो भी फ्लेवर हो छोले के अंदर निकल जाए। अब गठरी को हम हटा देंगे। तो छोले यहाँ पर तैयार है, इसे साइड कर देते हैं और इसके लिए हम मसाले तैयार करते हैं। तो कढ़ाई में मैं डाल रही हूँ यहाँ पर सरसों का तेल, 4 से 5 चम्मच मैंने सरसों का तेल डाला है। और तेल जैसे ही गर्म हो जाए, क्रश किया हुआ 1 चम्मच धनिया और साबुत जीरा 1 छोटा चम्मच तेल के अंदर डाल देंगी। क्योंकि गरम मसाला तो मैंने उबालते हुए ही डाल रखा है, तो इसलिए मैंने यहाँ पर स्किप किया है। जैसे ही मसाले फूट जाए इसमें डाल देंगे बारीक कटा हुआ बड़े साइज का 2 प्याज और अच्छे से चलाते हुए भून लेंगे। आप चाहो तो प्याज को ग्रेट करके या पीस करके भी डाल सकते हो। तो यहाँ पर प्याज को चलाते हुए अच्छे से हमें भूनना है और इसी बीच कुछ मसाले हम मैं और डाल देती हूँ। तो 2 तेजपत्ता, 1 या 2 फिर सूखी लाल मिर्च डाल लीजिए। यहाँ पर हींग डाल लीजिए 1/4 चम्मच और डाल देंगे ग्रेट किया हुआ 1 चम्मच लहसुन और ग्रेट किया हुआ 1 चम्मच अदरक। अब क्या करेंगे, इन मसालों को चलाते हुए हमें भून लेना है। पहले मैंने प्याज डाला और आपके मन में सवाल उठ रहा होगा कि मिर्च वगैरह बाद में क्यों डाला, तो दोस्तों पहले डाल देंगे तो बहुत जल्दी चल जाते हैं, बर्न हो जाते हैं। और प्याज डालने के बाद में तुरंत इसके साथ डालेंगे तो आप देख सकते हो मिर्ची का कलर, तेजपत्ते का कलर जो है वो बिल्कुल परफेक्ट है और मसाले जलेंगे नहीं, अच्छे से भूनेंगे और बहुत बढ़िया फ्लेवर आएगा इसका। तो इस तरीके से ही डालना। अब यहाँ पर भूनते हुए प्याज आप देख सकते हो अच्छा कलर पकड़ लिया है, अच्छा भुन गया है, एकदम पिंक कलर का हो गया है। अब डाल लेंगे इसमें टोमेटो प्यूरी। 2 टमाटर मैंने मीडियम साइज का पीस करके यहाँ पर लिया है। प्याज के अंदर डाल देंगे और चलाते हुए थोड़ी देर टमाटरों को हमें भून लेना है। दोस्तों आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो मेरे चैनल को आप ज्वाइन कर सकते हो। और यहाँ पर लिया है सूखे हुए मसाले, तो 2 चम्मच धनिया पाउडर और लिया है 1 छोटा चम्मच जीरा पाउडर, आधी चम्मच काली मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर 1/4 चम्मच, 1 छोटा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और तीखी लाल मिर्च ली है 1/4 चम्मच। आप मिर्च अपने स्वाद के अनुसार डाल सकते हो। तीखा बहुत खाते हैं तो मिर्ची और सारा डालिए, पर बहुत सारे स्पाइसेस है इसमें तो इसलिए मैंने मिर्च कम डाला है क्योंकि मुझे बहुत ज़्यादा तीखा पसंद नहीं है। आप चाहो तो मिर्च डाल सकते हो। और मसाला भूनते हुए लो टू मीडियम फ्लेम पर आप देख सकते हो सूख गया है, मसाले लगभग 50% कुक हो चुके हैं। अब डाल देंगे इसमें थोड़ा सा पानी। जो मैंने टमाटर का प्यूरी डाला था उसमें ही थोड़ा सा पानी डाल करके इसमें डाल दिया लगभग आधा कप। मसाला अच्छे से भुने इसलिए हमें पानी डालना है अभी। और मिक्स करके ढक्कन लगा करके लो टू मीडियम फ्लेम पर ढक्कन हटाते हुए 2 से 3 बार हमें मसालों को भूनना है। अब यहाँ पर मसाले की भुनाई अच्छे से हो चुकी है, तेल सेपरेट हो रहा है, तेल निकल रहा है। अब एक बार अच्छे से चला करके देख सकते हैं। अब कढ़ाई का तला भी छोड़ रहा है, बिल्कुल परफेक्ट मसाले भुन गए हैं। अब क्या करेंगे, इसमें उबले हुए छोले को हम डाल देंगे। पानी डालने की ज़रूरत नहीं है, जितना पानी हमने छोले में डाला था वो सफिशिएंट है छोले को तैयार करने के लिए। और अच्छे से हम मिक्स कर देंगे। पानी अगर कम लगता है तो आप इसमें और थोड़ा सा पानी डाल सकते हो। तो यहाँ पर मैंने मिक्स कर दिया है। इसमें डाल देते हैं गरम मसाला। होममेड गरम मसाला मैंने 1 छोटा चम्मच लिया है। इसकी रेसिपी, इसकी वीडियो मैं अपने चैनल पर डाल रखी हूँ, आप देख सकते हो। इस मसाले को डाल करके बहुत ही टेस्टी सब्जी बनती है। और वो सीक्रेट मसाला है जो हमने डाला है, वो क्या है यहाँ पर अनारदाना।
अनारदाना 1 चम्मच छोले में डाल करके देखिए, एकदम पंजाबी ढाबे वाला जायका आएगा, एकदम चटपटा सा तेज स्पाइसी बढ़िया सा छोले का टेस्ट आएगा। कभी आप ढाबे में, पंजाब वाले ढाबे में स्पेशली खाए होंगे तो बहुत ही बढ़िया छोले मिलता है, वो अनारदाने का इस्तेमाल करते हैं। तो आप भी करके बना करके देखिए एक बार। चला देंगे ढक्कन लगा करके 5 मिनट तक लो टू मीडियम फ्लेम पर इन्हें हम कुक कर लेंगे। अब यहाँ पर देख सकते हो छोले परफेक्ट तैयार है, बहुत ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है, ऑलरेडी ये पके हुए हैं, मसाले भुने हुए हैं। तो चला करके चेक कर लीजिए, नमक टेस्ट कर लीजिए, नमक थोड़ा कम लगे तो इस समय पर डाल सकते हो। मैंने काला नमक डाला है आधी चम्मच। काला नमक डालने से बहुत बढ़िया टेस्ट आता है, आप चाहो तो डाल सकते हो, नहीं तो नॉर्मल नमक, रेगुलर नमक भी आप इसमें डाल सकते हो। अब हमारे छोले बिल्कुल परफेक्ट तैयार हो चुके हैं। अभी थोड़ा सा पतला ग्रेवी लग रहा है, जैसे ही 10 मिनट सेट होगा एकदम गाढ़ा हो जाएगा। अब ढक्कन लगा देते हैं, गैस का फ्लेम ऑफ करके 10 मिनट छोड़ देते हैं। 10 मिनट के बाद में मैंने एक बाउल में छोले को सर्व करने के लिए निकाल लिया है। ऐसे थोड़ा सादा सादा लग रहा है। मैं इसमें घी गरम करके एक छोटा सा तड़का लगाती हूँ। 2 चम्मच देसी घी और पतले पतले लंबे कटे हुए थोड़े से अदरक, थोड़े से लहसुन, 2 हरी मिर्च चीरा लगाया हुआ है, 1 लाल मिर्च। आप चाहो तो कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर इसमें डाल सकते हो, पर मैंने स्किप किया है। ऑलरेडी बहुत सारे मसाले हैं छोले के अंदर, ऊपर से डाल दीजिए। आप देख सकते हैं कितना बढ़िया कलर हो गया तड़का डालते और भी ब्यूटीफुल लग रहा है। कोई भी चीज़ बनाते हैं आंखों के सामने जब सर्व करेंगे तो सबसे पहले खाने की चीज़ों को आँख खाती है, तो इस तरीके से आप छोले बनाइएगा, बहुत ही टेस्टी और ब्यूटीफुल लगेगा। और वीडियो देखते हुए अच्छी लगती है तो लाइक कर देना और मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं दूसरी रेसिपी के साथ। बाय बाय दोस्तों।